संगीत संगीत। MetabolismoTV में आपका स्वागत है। आपके metabolism और स्वास्थ्य के बारे में सही जानकारी का स्रोत। नाखूनों में फंगस, मैं हूं Frank Suárez, मोटापा और metabolism के विशेषज्ञ। मैं आज आपसे फंगस के बारे में बात करना चाहता हूं, नाखूनों में होने वाले फंगस के बारे में, जो शरीर के विभिन्न हिस्सों में हो सकते हैं। हम पैरों के नाखूनों की बात कर रहे हैं, जहां सबसे अधिक हमला होता है, या यहां तक कि सबसे गंभीर मामलों में हाथों के नाखूनों की भी। मैं एक पल के लिए बोर्ड पर जाकर इसे समझाता हूं, लेकिन पहले मैं आपको कुछ तस्वीरें दिखाना चाहता हूं। मुझे माफ़ करें कि ये तस्वीरें थोड़ी कड़ी हैं, लेकिन ये वास्तविकता है। कुछ लोग ऐसे भी होते हैं जो देखने में स्वस्थ लगते हैं, लेकिन अगर आप उनके जूते और मोज़े उतारें तो आप देखेंगे कि उनके पैरों के नाखूनों में फंगस का संक्रमण है, जो इस बात का संकेत देता है कि उनके शरीर में क्या चल रहा है। उदाहरण के लिए, पैरों के नाखूनों के मामले में सबसे गंभीर मामलों में मधुमेह रोगी होते हैं। उदाहरण के लिए, मधुमेह रोगियों में आप देखेंगे कि कई लोगों को मधुमेह न्यूरोपैथी या मधुमेह पैर की समस्या होती है, जिसमें पैर सूज जाता है, और आप पाएंगे कि उनके सभी नाखून फंगस से भरे होते हैं। ये बहुत ही गंभीर संक्रमण होते हैं और पैर की उंगलियों के बीच में बहुत खुजली होती है। सबसे गंभीर मामलों में फंगस केवल पैरों के नाखूनों पर ही हमला नहीं करता, बल्कि सबसे गंभीर मामलों में हाथों पर भी हमला करता है। जब ये हाथों पर हमला करता है तो ये वास्तव में गंभीर मामला होता है। तो मूल रूप से ये हाथों में हो सकता है, पैरों में हो सकता है, सबसे आम पैरों में होता है। लेकिन मैं एक पल के लिए बोर्ड पर जा रहा हूँ ये बताने के लिए कि इसके साथ क्या किया जाता है और क्या किया जा सकता है और यह क्या संकेत देता है। मैं बोर्ड पर जा रहा हूँ, ध्यान दें। यह समझना ज़रूरी है कि फंगस, सभी फंगस जिसमें Candida भी शामिल है, Candida albicans जो सबसे अधिक जाना जाता है क्योंकि यह सबसे आक्रामक है, मानव शरीर में 500 से अधिक विभिन्न प्रकार के फंगस होते हैं। हम हमेशा Candida albicans के बारे में बात करते हैं, हालांकि Candida ट्रॉपिकल और अन्य प्रकार भी होते हैं, क्योंकि यह प्रकार सबसे अधिक आक्रामक होता है। वास्तव में जब मधुमेह रोगी आपातकालीन पुनर्प्राप्ति कक्षों में होते हैं और उन्हें अंतःशिरा समाधान दिए जाते हैं, तो अध्ययन किए गए हैं जहां पाया गया है कि glucose की नली के माध्यम से सबसे अधिक बढ़ने वाला Candida albicans है, यानी यह एक बहुत ही आक्रामक फंगस है और यह एक बहुत ही अवसरवादी फंगस है। और ख़ासकर जब रक्त में glucose, चीनी का स्तर उच्च होता है, तो यह इसका फ़ायदा उठाता है और प्रजनन करता है। मूल रूप से अगर आपके घर में खरपतवार है और आप उसे खाद डालते हैं तो वह बढ़ती है, तो वही बात फंगस के साथ होती है। यदि आप उसे glucose देते हैं जो कि वह खाता है तो वह प्रजनन करता है, क्योंकि यह उसे एक अत्यधिक अनुकूल वातावरण प्रदान करता है। अब यह नाखूनों में फंगस कैसे होता है?
और जो मैं आपको समझाने जा रहा हूँ वह किसी भी व्यक्ति के लिए सही है, चाहे वह पतला हो, मोटा हो, मधुमेह रोगी हो या ना हो। कोई भी व्यक्ति जिसके पैरों की उंगलियों में, विशेष रूप से नाखूनों में बहुत अधिक फंगस हो, उसे पता होना चाहिए कि वह उच्च glucose की समस्या का सामना कर रहा है। Glucose रक्त की शर्करा है। Glucose आपके शरीर की सभी कोशिकाओं का मुख्य ईंधन है। जैसे आपकी कार पेट्रोल से चलती है, वैसे ही आपका शरीर glucose से चलता है। कोई भी व्यक्ति जिसके पैरों में बहुत अधिक फंगस हो, या यहाँ तक कि अगर उसके हाथों में भी बहुत फंगस हो, जो आमतौर पर पैरों में होने वाले फंगस से अधिक गंभीर होता है, को मतलब कि यह उंगलियों में, हाथों की उंगलियों के नाखूनों में, हाथों की उंगलियों और नाखूनों में शुरू होता है, तो उसे हमेशा उच्च glucose का समस्या होगी, चाहे वह मधुमेह रोगी हो या ना हो। कुछ लोग ऐसे होते हैं जिनकी glucose का स्तर बहुत अधिक होता है और फिर भी उन्हें अभी तक मधुमेह रोगी के रूप में निदान नहीं किया गया है। कुछ लोग जो पतले होते हैं उनकी glucose का स्तर बहुत अधिक होता है और वे मधुमेह रोगी नहीं होते हैं। हालांकि कुछ मधुमेह रोगी पतले होते हैं और यही वह मधुमेह रोगी है जिसे सबसे अधिक समस्याएं होती हैं। वास्तव में उनके पैंक्रियास में समस्या होती है और क्योंकि पैंक्रियास पर्याप्त इंसुलिन का उत्पादन नहीं करता है, वे वजन नहीं बढ़ा सकते। इसलिए सबसे अधिक खतरे में हमेशा पतले मधुमेह रोगी होते हैं, मोटे मधुमेह रोगियों की तुलना में। क्या वह जानकारी जो diabetes बिना समस्याओं के किताब में है, लेकिन मैं चाहता हूं कि आप जानें कि इसका कारण क्या है। जब भी पैरों के नाखूनों में फंगस या हाथों के नाखूनों में फंगस की समस्या होती है तो हमेशा glucose का स्तर उच्च होता है। इसके लिए आपको ज़्यादा जानने की ज़रूरत नहीं है। आपको बस एक ग्लूकोमीटर, एक glucose मापने वाला यंत्र चाहिए, इसे मापें और आप इसे पाएंगे। इतने फंगस होने का कारण यह है कि जब glucose की अधिकता होती है, glucose की अधिकता होती है, glucose एक शर्करा है, सभी शर्कराएं किण्वित होती हैं, कोई भी शर्करा किण्वित होती है। यदि उदाहरण के लिए आप अनानास का रस या मीठा आम का रस या कुछ ऐसा निकालते हैं और उसे फ्रिज के बाहर रख देते हैं और काफ़ी समय तक छोड़ देते हैं तो वह किण्वित हो जाता है। सभी शर्कराएं किण्वित हो जाती हैं। क्योंकि शरीर गर्म और नम होता है तो शरीर के अंदर की शर्कराएं भी किण्वित हो जाती हैं और glucose कोई अपवाद नहीं है। इसलिए glucose किण्वित होकर लैक्टिक एसिड बन जाता है। जब यह लैक्टिक एसिड बन जाता है तो जैसा कि एसिड विनाशकारी होता है, यह संक्षारक होता है, वह एसिड इक्कीन परसेंट अधिक भारी होता है। मैं हमेशा कहता था कि मेरा वजन पाँच परसेंट अधिक है, जब तक कि मेरे दोस्त चार्ल्स कूपर, जो कि कुरासाओ के रसायनज्ञ और रासायनिक इंजीनियर हैं, ने मुझे सही नहीं किया। उन्होंने कहा, फ्रैंक, ये पाँच परसेंट अधिक नहीं है, ये इक्कीस परसेंट अधिक है। तो लैक्टिक एसिड रक्त से इक्कीस परसेंट अधिक भारी है, पानी से इक्कीस परसेंट अधिक भारी है। और चूंकि हम एक गुरुत्वाकर्षण वाले ग्रह पर हैं तो यह नीचे चला जाता है, क्योंकि गुरुत्वाकर्षण इसे खींचता है। जब यह नीचे जाता है तो यह शरीर के सबसे निचले हिस्से को प्रभावित करेगा, जो पैरों की उंगलियां, होती हैं जहां पैरों के नाखून होते हैं, क्योंकि हाथ आमतौर पर नीचे होते हैं, आप उन्हें ऊपर नहीं रखते क्योंकि आप हाथ नहीं उठा रहे हैं। तो ये भी ऐसे क्षेत्र हैं जहां गुरुत्वाकर्षण के कारण अधिक लैक्टिक एसिड नीचे चला जाता है और यह आपके उंगलियों के नाखूनों को नुकसान पहुंचाता है। तो मूल रूप से किसी भी स्थिति में जिसमें नाखूनों के संक्रमण की समस्या हो, चिंता न करें, नीचे तरल पदार्थ लगाने और इस तरह की चीज़ें करने से यह हल नहीं होगा। आपको तीन के बदले एक की डाइट करनी होगी। आपको अपने glucose के स्तर को नियंत्रित करना शुरू करना होगा, पानी पीना होगा और अपने metabolism को सुधारना होगा ताकि glucose की अधिकता से होने वाले लैक्टिक एसिड के ढेर से बचा जा सके। ये मैं आपको बता रहा हूं मेरे दोस्तों, क्योंकि ये सच है और सच हमेशा जीतता है।